Hello Guys, Welcome to my New Vlog तो Guys, आप सब तो जानते ही होगे फिलाल मैं माउंट आबू मे हो। माउंट आबू में इतनी जादा चीजे हैं ना देखने के लिए Guys, आप देख देख के पागल हो जाओगे इतनी जादा चीजे आप देख भी नहीं पाओगे यहाँ पर मेरे को करीबन चार से पांच दिन हो चुकी है फिर भी हम मतलब पूरा जो माउंट आबू है वो अच्छी तरह से नहीं देख पाए है इतना बड़ा ये पूरा माउंट आबू है तो गाइस फिलहाल जहां हम रह रहे हैं मैं आपको उसका थोड़ा सा क्लिप दिखाना चाहूँगा और मैं आपको बता दूँ इधर जो माउंट आबू है इसमें अलग-अलग लोग है लोग मतलब क्या कहते हैं जैसे की एक जैसे की ब्रह्मा लोग है वो लेडीज का है अब जो मेरी मदर है और जो उनके ग्रूप है लेडीज के वो ब्रह्मा लोग में रहते हैं और हम त्री लोग में रहते हैं जो मेरे ग्रूप के मैंबर थे जो मैं थे जैंट्स थे हम त्री लोग में रहते हैं तो मैं आपको दिखाता हूँ एक सेकंड तो देखो गाईज अब जो आपको त्रिलोक की एक फोटो दिखाऊ हूँ हमें स्क्रीन पर यह त्रिलोक है और इसके अंदर हमारा रूम है ठीक है और इस रूम को मैं आपको दिखाता हूँ स्टार्टिंग से ही कैसा है ओके तो काईस उधर से है हम आते हैं लिफ्ट से आते है उधर लिफ्ट है तीन लिफ्ट पूरी है इस बिल्डिंग में और यहां से आके जो हमारा यह 504 है न यह हमारा है रूम तो यहाँ पर जैसे ही मैं अभी फिलाल इस रूम में अकेला हूँ क्योंकि जो और सब है वो खाना-kुना-kाने गए हुए है तो यहाँ पर करते हैं फैन ओन और रूम को कर लेते हैं बंद तो गाइस रूम हो गया है बंद तो यहाँ पर यह है बेट दो, च्ञार, छे, आठ यहां पर पूरे बेट है और गाईस में अपको बता olan को कुट कर लूम हो गया है और यहाँ पर बखी आठ बेट है यही थे जो दो जनके थे और रेवारी के आ गए इसलिए दो जनके फुल हो गए और जो ौइ अच चैStar ते वह भी फुल हो गए रेवारी के दो जनके जो ज़िक्ता कमरी है यह बिल्ब किम फूल फूल हो गए है तो और यहां तो जो उमशान्ति सेंटर यहां पर आए था उ only था थो कंगा बड़े हां वração tuck सत्य हैं अगर आपको आना है यहां पर तो आपको अपने संटर के त्रुआ पड़े गा सेंटर मतलब हैं आ और आप उनके थूही आना पड़ेगा तो यहां पर आपको गूमने के लिए बहुत ही कुछ मिल जाएगा और गाइज यह है बाथरूम इसका ठीक आए देखा बादरो भी तो यहां पर यहां तो फुल फैसिलिटी तो देखो गाइस अभी तो फिलाल दूप है वनलब सुबह की टाइम और श्याम के टाइम एक नंबर का नजा रहा है हाँ पर दिखता है और देखो गाईस देखो यार मतलब यहां पर पहाड़ पूर मतलब फुल वो है और देखो आईस और यह तो बल् प्रेवरे रूम का रिवियू और अभी हम जाएंगे घूमने तो आप वीडियो को पूरा एंड तक देखना और लाइक सब्सक्राइब शेयर जरूर कर देना गाईज तो गूमने जाएंगे मैं आपको हर एक छोटी से छोटी तीज दिखाऊंगा इस वीडियो को पूरा वो बनाना अलाउड नहीं है, इतर फोटोज खीचना और नॉर्मली वीडियो बनाना ही अलाउड है, मलब लोग बना सकते हैं, लेकिन ऐसा नहीं कि सब के सामने खुलना मतलब ऐसा खुलना खुलना बना सकते हैं, लेकिन हां कुछ ना आपके लिए वीडियो शोट्स ले लू आपको दिखाता हूँ थोड़ी सी बिल्डिंग, ओके तो गाईज जो मेरा रूम था वो था उधर और मैं आ गया हूँ बिल्डिंग के पीछे तो गाईज मैं आपको इसका भी विउ दिखा देता हूँ तो देखो गाईज जो इसका व्यू है वो कुछ इस टाइक का है जो हमारी बालकनी दिना उससे भी गजब व्यू तो यहाँ पर बिल्डिंग के बैक यार्ड का यहाँ पर मुझे दिख रहा है देखो गाईज मैं तो यहाँ पर आता हूँ शाम को देखने अभी वैसे अभी ठंडी हवा चल रही है लेकिन शाम को और ठंडी हवा चलती है तो गाईज देखो यहाँ पर एक और विल्डिंग है जिसको स्टूडियो हाउस कहते हैं और यहाँ पर देखो गाईज मैं आपको थोड़ा आगे जाके दिखा देता हूँ तो यहाँ पर वही हमारा रूम आ जाएगा यहाँ पर देखो गाईज जो रूम है हमारा वही जो बालकनी है न गाईज यहाँ पर मिली हुई है ऐसा नहीं है अलग है तो गाईज देखो वही आ जाएगा तो यह था यहाँ पर बिल्डिंग का बैक और मैं आपको थोड़ा जहां पर लिफ्ट है ना उसके आगे का विव भी दिखा देता हूं वह भी विल्कुल अच्छा है गाइस मैं आया हूँ वहां से और लिफ्ट वो रहे क्योंकि जो हमारा ये रूम है यह फिफ्थ फ्लोर पर है और ग्राउम ख्लोर और से फिफ्ष लॉर पर आने के लिए लिफ्ट तो चहीए और मैं आपको थोड़ा बाहर का दिखा देता हूँ, यहां पर देखे, यहां से मैं चाहूँ नहीं होना चाहिए, लोग नहीं है, तो गाइस देखना रिधर से तो मतलब ना गजब ही विवाता है, तो देखो गाइस, इधर फोटो भी किछबा सकते हैं, ऐसे तो मैंने भी आपर यहां फोटो किछबाई है, देखो गाइस, इधर से कितना मस्त व्यू आ रहा है, और मैं आप दिखाता है, वहां से भी कितना एक नमबर का उपी लूँख हा रहा है, मैं आपको फोन को कैमरा रोल करके दिखाता हूँ, देखो गाइस, यह बिल्डिंग है, और जो वह रहे हमाँ प्राहं क कि अलक ब्लोड के धर्राइज यहां पर हमारे जो मदर यह व्लोंट इस अलग हो गए पहार लृष यहां से हम जा रही है अज को यह था मैं रूम लोग अर विल्डिंग्ग का थोड़ा न Battle complained जरूर करेटा है कि आया रिपनी महनच से मैं आपके लिए वीडियो बना रहा हूं तो एक झाल झाल